बात 15 अगस्त 2023 की है। अपने स्कूल जाने से पहले मेरी पत्नी जी द्वारा मेरे जेब से सारे पैसे निकालते हुए यह आदेश दिया गया कि आप कहीं जाएँगे नहीं और कोई मीठा, आलू, तला भुना या कड़ा चीज देगा तो भी नहीं खाएँगे। यहाँ तक कि पान भी नहीं खाएँगे। हम स्कूल से लौटेंगे तो आपको खाने को जो देंगे वह खाएँगे। उनके इस आदेश के अनुपालन में मैं गहमर थाने पर स्थित अपनी दुकान अंश इन्फोवे में जाकर बैठ गया। और कर भी क्या सकता था। और कुछ तो नहीं, पान खाने को मन बेताब था, मगर करता क्या। भागवत चाचा की दुकान बंद, मुन्ना और बच्चेलाल उधार पान दे नहीं रहे थे। छोटा भाई प्रशांत जो उस दुकान पर बैठता है वो गहमर से बाहर गया था और रहता भी तो चाय पान का पैसा नहीं देता, क्योंकि देवर भाभी को छोड़कर भाई का तो होगा ही नहीं। भाभी ही देवर की दूसरी माँ और सच्ची दोस्त मानी गई है। दुकान पर बैठे बैठे मेरा काम बस ग्राहकों को ये बताना कि आज कोई काम नहीं होगा भाई, जो दुकान पर बैठता है वह नहीं है, कुछ रह नहीं गया था। मैं उसका कंप्यूटर खोलकर इधर उधर टाइम पास कर रहा था। अचानक मेरी निगाह उसके कंप्यूटर के पास रखे कुछ सिक्कों पर गई। मैंने झट से उस पर एक अखबार डाला कि भगवान जी भी पैसा लेते देखे नहीं। अखबार के नीचे हाथ डालकर कुछ पैसे उठा लिए और छप्पन इंच का सीना ताने आराम से दो समोसा, एक चाय खाया और एक पान खाकर एक पान बंधवा कर दुकान पर नेट चलाने लगा। तभी पत्नी का फोन आया। डर के मारे हालत खराब हो गई कि लगता है किसी ने देख लिया। डरते डरते फोन उठाया, उधर से आवाज आई, कहाँ है? मैंने कहा दुकान पर। उधर से फिर आवाज आई, आज पन्द्रह अगस्त है, गाड़ी भेज रहे हैं, जाइए थोड़ा घूम लीजिए। मैंने उसे धन्यवाद दिया और दुकान का शटर गिराकर प्रमोद भैया के स्कूल पहुंच गया। बच्चों का कार्यक्रम चल रहा था। दस मिनट भीड़ में रहा और फिर चल दिया। वहां से ज्यों आगे पाठशाला की तरफ आगे बढ़ा, बबलू भैया की दुकान पर लड्डू की चाहत में गाड़ी रोक बड़ी हसरत भरी निगाह से देखा, मगर बाजार सूना था। दिल के अरमा आंसुओं में बह गया। मैं उदास हो गया। लरीडू की चाहत में निगाहें इधर उधर देखने लगी। तभी मेरी नजर एक जगह पड़ी, मन उदास हो गया। तभी एक आवाज आई, ए अखंड, तुम ही हो न जिसने अपने बाप की पूरी दौलत बर्बाद कर दी। तुम्हारे जैसी निकमी औलाद से सब परेशान है। आवाज सुनकर मैं सोचने लगा कि यह कौन है जो इतनी सही बात जो लोग मेरे पीठ पीछे कहते हैं, मेरे सामने कह रहा है। नजर उठाया तो सामने केवल बड़ी लंबी सी खाली जगह पड़ी थी, गंदी सी, उस पर कुछ स्मारक जैसा बना था। आवाज किधर से आ रही है ये सोचकर मैं परेशान था। फिर आवाज आई, क्या सोच रहे हो, मैंने कोई गलत कहा क्या? क्या तुमने अपने बाप की दौलत बर्बाद नहीं किया? अब की मैं देख चुका था कि वह आवाज कहाँ से आ रही थी। मैं स्वीकृत में सर हिलाया और कहा, बिल्कुल सही बात है, मैंने अपने बाप की दौलत तो बर्बाद किया है, लेकिन हा हा हा, लेकिन क्या लेकिन? उधर से फिर आवाज आई। मैं चुप रहा। मैं बताता हूं तुम्हारे लेकिन का मतलब, उधर से आवाज आई। लेकिन यही न कि तुम्हें गर्व हो रहा है कि मैंने तो केवल अपने बाप की दौलत बर्बाद किया, लेकिन यहाँ तो मुझसे बड़ा भी कोई है जिसने सामर्थ होने के बाद भी अपने बाप का बहुत कुछ बर्बाद कर उसे गंदगी में और बिना छत छोड़ दिया। काम पर नाम तो लिया, लेकिन नाम पर काम नहीं किया। मैं मुस्कुराते हुए उस आवाज को प्रणाम कर चल दिया। सोचा कोई तो है तो मुझसे भी बड़ा है बाप को बर्बाद करने में। ये सोचते हुए कि आप उसका नाम बताएंगे कि कौन है मुझसे बड़ा, मैं चल दिया कुणाल के स्कूल की तरफ। वहां कार्यक्रम समाप्त हो चुका था। संजय चाचा मौजूद थे। उनके कहने पर कुणाल ने मुझे एक बड़ा पैकेट नाश्ते का दिया। मगर चूंकि पत्नी का आदेश आपको पहले ही बता चुका हूं क्या था, और मेरी हिम्मत नहीं थी उसे ठुकराने की, क्योंकि ठकुराई का आदेश ठुकराने के बाद कैसी ठुकाई होती है इस कल्पना आप विवाहित प्रजाति के लोग समझ ही सकते हैं। मैं नाश्ते का पैकेट वहीं कुर्सी पर रखा और कोई तबीयत खराब का बहाना बनाकर चल दिया। इससे आपको पता तो चल ही गया होगा कि मैं पत्नी से कितना डरता हूं और अपने बाप की दौलत बर्बाद करने वाला अकेला नहीं हूं मैं, मुझसे बड़ा और चौतरफा अधिक करने वाला भी कोई मेरी ही राशि का है। मैं तो केवल दौलत बर्बाद किया, मगर उसने तो सब कुछ। अब मुझसे बड़ा वह कौन है यह आप सोचे और बतावे।